हेलो and welcome to my art and craft करनर आज हम सिखेंगे कि कपड़े के ऊपर हम किस तरह से सुंदर-सुंदर flowers खुद बनाके उसे paint कर सकते हैं हम shading और semi-shading से कुछ flower designs and leaf designs सिखेंगे तो आये देखे उसके लिए हमें किन-किन चीजों की जरूरत होगी हम कपड़े के ऊपर जो painting करेंगे उसके लिए हमें pencils की जरूरत होगी मैं नर्मली 2B का pencil यूज करती हूँ नर्मल 2B का pencil यूज करती हूँ ताकि मेरे कपड़े के ऊपर ये एकदम हलका निशान छोड़े आप चाहें तो HB का एक नर्मल सा pencil, drawing pencil यूज कर सकते हैं आज मैं आपको क्योंकि वीडियो में थोड़े clear दिखाई दे इसके लिए 8B या फिर 5B pencil से draw करके बताऊंगे आप सेम इसी तरह से draw कीजेगा पर dark pencil से नहीं 2B pencil से या फिर HP pencil से आप draw कीजेगा ज्यादा dark अगर हम pencil यूज करते हैं तो color करते वक्त white के साथ वो मर्ज होके grey color छोड़ता है इसलिए जितना हो सके light color का pencil ही यूज कीजेगा उससे आपका flower या फिर setting बिल्कुल खराब नहीं होगा frame कपड़े को fix करके design करने के लिए water चाहिए और कुछ color चाहिए हमको और brushes चाहिए एक zero और एक two to six के अंदर कोई भी एक brush यहाँ पर मैंने three and number zero brush लिया है simple and easy flowers हम बनाएंगे तो चलिए देखें कैसे बनाते हैं तो कपड़े के ऊपर drawing बनाते वक्त आप किसी book के ऊपर कपड़े को रखें या फिर आपका chopping board या फिर exam board कुछ भी रखें उसके ऊपर आप design बना लें हम simple flower design सिखेंगे और उसके ऊपर हम setting करना सिखेंगे flower and leaf design आज कुछ सिखेंगे फिर हम सिखेंगे कि कैसे उन से flowers को लेके हम सुन्दर सुन्दर flower designs बना सकते हीं यानि उनको combine करके design करना भी सिखेंगे तो चलिए कुछ flowers बनाते हैं simple circle और इस तरह से हम design करते हैं एक तब normal flowers हम सिखेंगे कैसे बनाते हैं इस तरह से हम कुछ flowers बनाएंगे देखिए एक तब flower का यह हमारा आडा या फिर्चा वाला flower है तो उसके लिए हम इस तरह से उसको design करेंगे इस तरह से अगर हमको flower के birds बनाने हो तो फिर एक तम नर्मल सा design में बनाऊंगे और उसके उपर हम set सिखेंगे कुछ इस तरह से I hope आपको अच्छे से दिखा दे रहा हो इस तरह से और leaf के लिए हम simple इस तरह से कुछ design बनाएंगे यह तो कोई भी आसानी से घर में बना सकता है तो अब हम बनाएंगे एक rose simple सा rose उसके लिए just a question mark जैसा आपको बनाना है और फिर देखें कितना easy सा design होता है यह आपको कोई महनद करने वाला flower में नहीं बता रही हूँ एक तमीजी से आप इस तरह के flowers बना सकते हैं देखें चले मैं पास्टे दिखाते हूँ देखें एक तम easy and simple design सामने बनाया है कपड़े के उपर डारेक्ट पेंसिल की मदद से मैंने यहाँ पर आपको दिखें इसलिए dark pencils का यूज किया है पर जब आप घर पर बनाएंगे तो 2B या फिर HP pencil का यूज कीजेगा ज्यादा dark मत बनायेगा इसे आपका फ्लावर रेडी है चले इनको हम color करके देखते हैं तो देखिए हमारा फ्लावर रेडी है हमने इसे फ्रेम करके fix कर लिया है तो चले सीखते हैं सेटिंग से flower बनाना सेमी सेटिंग से और इसे हम प्रपर सेटिंग करके फ्लावर बनाएंगे तो उसके लिए मैंने red इंग white color ले लिया है तो सबसे पहले हम red color को इस तरह से flower पर फ्लावर पर फ्ला लेंगे पूरे flower को red color से भर लेते हैं तो देखिए हमने इस तरह से पूरे flower के ऊपर red color से कभर करके color कर लिया है अब simply हमको white color लेना है और इसे इस तरह से उपर से नेचे strokes लगाना है देखिए हमें बस इस तरह से strokes लगाना है इस तरह से यह आपका simple setting वाला flower रेटी है मैंने strokes में आपको बताया है कि कैसे हम inside strokes, outside strokes लगा सकते हैं प्ले लिस्ट में जाके आप वह सब सीख लीजे ताकि इस तरह का strokes लगाना आपके लिए इजी हो जाएगा इस तरह से हम पूरे flower को भर लेंगे हमने यहाँ पर water या फिर medium का योज नहीं किया है सिंपल कलर के साथ ही हम इसे भर रहे हैं देखें जैसे जैसे आप strokes लगाते जाएंगे आपका color setting भी होता जाएगा इस तरह से तो अब इसको आप जितना smooth बनाना जाएं बना सकते हैं छोटा छोटा strokes देखें यह तो हो गया आपका सिंपल strokes तो एक दूसरे पेटल को हमको अलग दिखाने के लिए जिस तरह हमने drawing किया था उसी साब से हमको जाना होगा इस तरह से पेटल के अंदर से आपको design बनाना होगा सिंपल white color ले लिजे ब्रस को रोल कीजे और इस तरह से एक line बनाएं देखे इस तरह से आप अपने पेटल्स को एक दूसरे से अलग दिखा सकते हैं इस तरह से तो चले पूरे flowers को फर लेते हैं सिंपल setting है और आप इसे कह सकते हैं half setting semi setting, half setting इस तरह से आप इसे कह सकते हैं तो लेजी आपका simple and easy semi setting से बना flower ready है आप इन दू flowers को भी birds और इस flower को भी हमेशी तरह से set कर लेते हैं तो हमने birds के लिए color भर लिया अब हम number 0 brush का यूज करके उसको fine lines देंगे अपना drawing किया है तो आपको पता चल जाएगा कि किस हिसाब से आपने strokes लगाने हैं तो बस इस तरह से simple and easy technique से आप regions बना सकते हैं इसे फिर से बाहर से अंदर की तरफ आप strokes लगाएं छोटे-छोटे strokes लगाके आप अपने color को blend कर लेजे आप जहां पर कम या फिर जहां पर ज्यादा white रखना चाहते हैं वहां आप कर सकते हैं थोड़ा और color लेके color mixing का कोई proper formula नहीं होता आप अपने हिसाब से उसे कम या ज्यादा कर सकते हैं यानि अगर आपको थोड़ा dark चाहिए तो आप red color लेके dark बना ले और अगर आपको थोड़ा light चाहिए तो आप पस white mix करके उसको light बना ले इस तरह से चलिए और एक flower बना लेते हैं तो लिजे हमने simple setting से अपने flowers और birds बना ले तो अब इनके अंदर हम yellow color भर लेंगे हम जब simple setting करते हैं तो ध्यान रखने वाली बात यही है कि जो color हम base पर लगाते हैं उस पर जादा color हम नहीं भरेंगे क्यूंकि उसके उपर और एक color भी आएगा तो अगर हम ज्यादा color भर लेंगे तो color mix हो जाएगा उसलिए इसे जितना हो सके आप simple ही रखें आप green color से इसे आप चाहे तो यह वाला design भी आप zero number brush से कर सकते हैं तो अगर आप चाहे तो green color और zero number brush से अंदर का design कर सकते हैं मैं इसे प्रस कर रही हूँ पर आप zero number से कीजिए ताकि आपके hand से यह easily बन जाए तो बस एक C जैसा ही कुछ आपको या फिर half circle जैसा बनाना है और इस तरह के flower के अंदर हम simply उसे उपर की तरफ इस तरह से लगाएंगे चली पास से दिखते हैं इस तरह से हम इसे भर लेंगे मैं यह आपको simple shading बता रही हूँ जो की हम कहते हैं semi shading और बस साइड से हम कुछ इस तरह के green dots लगा लेंगे आप चाहें तो यहाँ पर black and white का भी उच कर सकते हैं बस इस तरह से और birds के लिए simple हम color mixing के कर देंगे आप जब अपने design खुद बनाते हैं तो आपको पता होता है कि आपने किस तरह से lines बनाए हैं तो आपको setting या फिर strokes लगाने में easy हो जाता है तो चली अब देखते हैं leaf हम किस तरह से तयार करते हैं मैं यहाँ पर green white and yellow color को mix करके एक leaf परनाऊंगे सबसे पहले अच्छे से color लेके हम पूरे leaf को color कर लेंगे पर यहाँ पर ध्यान बस यही रखिए कि हम ज़रत से ज्यादा color नहीं भरेंगे पूरा smooth करके उसको फैला लेंगे इस तरह से पूरे के पूरे flower पर हम color को फैला लेंगे इस तरह पूरा color भरने के बाद अब फिर से ब्रस को इस तरह से एक तरफ stroke लगा के जो भी excess color है उसे निकाल दे वैसे तो मैंने बहुत से तरीके के flowers बनाना आपको बताया है मैंने यह खुद ड्राओ करके हम बना रहे हैं देखिये में एक stroke लगा के उसको ही हम इस तरह से फैला लेंगे और और साइट्स में किसी भी साइट्स में जिसमें आपको चाहिए लाइट उस तरफ आपे से लगा ले और इस तरह से अपने फ्लावर को लीफ को सरी मैच कर ले इस तरह से अब जितने ब्रस से लाएंगे सेडिंग के ऊपर आपका डिजाइन उतना स्मूथ बनता जाएगा यह हमने अपने सेडिंग कर लिया है अब इसे अगर आप चाहें तो थोड़ा और वाइट लेके लिफ को डिफाइन कर सकते हैं देखें इस तरह से पर हमेशा पहले लाइट ही मर्ज कीजेगा उसके बाद थोड़ा और कलर लेके आप बना सकते हैं लेजे बन गया आपका सिंपल सा डिजेंड लिफ अब हाइलाइटर का यूज करने के पाद आप इसे एसे ही मत छोड़िएगा फिर से ब्रस थोईए अच्छे से पूछिए और उसे ब्लेंड कीजी ब्लेंड करने का मतलब है जो लाइट एंड डार कलर के अंदर का जो गेफ है उसको कम करना कुछ इस तरह से अब अगर यहाँ पर मैं कुछ और कलर यूज करना जाहूं तो फिर इस तरह से मैंने टिप में थोड़ा सा यल्लो रखा है या फिर इस तरह से मैं इसे डिजैन कर लूँगे इस तरह से लगा के फिर से इसे हमें ब्लेंड करना होगा इस तरह से हम इसे मिक्स कर लेंगे हमने पहले वाइट कलर का सेट बनाया फिर यल्लो कलर से उसको इस तरह से हमने नच किया है इस तरह से आप फिर से थोड़ा सा वाइट कलर लेके हम इनको इस तरह से डिफाइन कर लेंगे हम जब कलर के उपर दूसरा कलर देते हैं तो हमें हमेशा यह ध्यान रखना होगा कि हम कलर को अच्छी तरह से मर्ज करें यानि दोनों कलर एक दूसरी के साथ सिंप्ली मर्ज हो जाएं इस तरह से हमने सेमी सेडिंग से एक डिजाइन लिफ का बना लिया अब इसके उपर आप चाहें तो ब्लाक कलर से आउटलाइन कर सकते हैं या फिर ऐसे ही रहने दे तो लिजी सिंप्ल सेमी सेडिंग से बना आपके कुछ फ्लावर्स एंड लिफ्स रेडी हैं धजकी आपके का बना लिफस्ट का बना लिफट है लिफटलावर्स भावर्स इसके जागशन है या अब बना लिफटलावर्स